हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम फरवरी माह के उत्तराखंड करंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे। उत्तराखंड के फरवरी माह के एक फरवरी से लेकर के 28 फरवरी तक जो हमारी मंथली करंट अफेयर है उनके बारे में बात करेंगे। और इससे पहले दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के अदर करंट अफेयर्स की वीडियो आपने नहीं देखी है जनवरी, दिसंबर, नवंबर, तो आप उन वीडियोज को भी जरूर देख लीजिएगा। आपको हमारी प्लेलिस्ट पर करंट अफेयर का एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आपको सभी करंट अफेयर्स से संबंधित वीडियोज मिल जाएंगी। करंट अफेयर्स दोस्तों एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। UKSSSC कभी कभी दो या तीन प्रश्न उत्तराखंड के करंट अफेयर्स से पूछ देता है या कभी कभी दोस्तों नहीं भी पूछता है। लेकिन करंट अफेयर्स पढ़ के आपको ये फायदा है कि करंट अफेयर्स से आपका स्टैटिक जीके वाला पोर्शन भी बहुत ज्यादा कवर होता है। और करंट अफेयर का जो भी टॉपिक वर्तमान में ट्रेंड चल रहा है या जो वर्तमान समय पे चर्चाओं में चल रहा है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग या लोक सेवा आयोग भी उन टॉपिक से उठाकर या उन टॉपिक से संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछने की कोशिश करता है। इसीलिए ये हमारा करंट अफेयर्स वाला सेक्शन काफी महत्वपूर्ण है। और शुरू करने जा रहे हैं आज हम फरवरी माह के करंट अफेयर्स को। फरवरी माह में दोस्तों ज्यादा घटनाएं नहीं हुई हैं, फिर भी जितने भी अच्छे करंट अफेयर्स थे जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको मैं यहाँ पर कवर अप कराने की कोशिश करूंगा। और हमारा उत्तराखंड के करंट अफेयर्स का मुख्य सोर्स है दोस्तों दैनिक जागरण न्यूज़पेपर, क्योंकि आज तक उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तथा उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा जितने भी करंट अफेयर्स के प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं वह सभी करंट अफेयर का पोर्शन दैनिक जागरण के द्वारा अपने न्यूज़पेपर में कवर अप किया गया है। तो दैनिक जागरण का जो मंथली हमारा एक फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी तक जो भी महत्वपूर्ण डाटा था जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है तो वो मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना है दोस्तों, आपको वीडियो में कमेंट्स जरूर करने हैं और अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करना है। और इससे पहले की वीडियोस दोस्तों अगर आपने नहीं देखी है तो उन वीडियोज को भी आप जरूर देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किस प्रवासी लुप्त पक्षी को आसन बैराज में पुनः देखा गया है जिसे आसन कंजर्वेशन रिजर्व का राजा भी कहा जाता है? तो आंसर होगा दोस्तों क्या, प्लास फिश ईगल। इसे आसन बैराज में पुनः देखा गया है। पिछले कुछ वर्षों से ऐसा माना जा रहा था दोस्तों कि प्लास फिश ईगल आसन बैराज के आसपास के क्षेत्रों में नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन इस बार पुनः प्लास फिश ईगल को आसन बैराज के आसपास के क्षेत्रों में देखने देखा गया है। और इसी प्लास फिश ईगल को आसन कंजर्वेशन रिजर्व का राजा भी कहा जाता है। या आसन कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ स्थित है सबसे पहले बात करते हैं तो ये देहरादून में स्थित है। एग्जाम में पूछा भी गया दोस्तों कि आसन पक्षी विहार के नाम से भी इसे जाना जाता है। प्रश्न पूछा गया था फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में कि आसन क्षेत्र आसन कंजर्वेशन रिजर्व क्यों फेमस है, तो पक्षियों हेतु ये सर्वाधिक फेमस है, इसी कारण आसन कंजर्वेशन रिजर्व का राजा कहा जाता है प्लास फिश ईगल को, जो कि वर्तमान में एक प्रवासी लुप्त पक्षी है और लेकिन इसे अभी वर्तमान में देखा गया है। इसी आसन कंजर्वेशन रिजर्व की ही तर्ज पे दोस्तों अभी हाल ही में फॉरेस्ट गार्ड का जो तीसरा एग्जाम हुआ था उसमें एक प्रश्न पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा पक्षी लुप्त होने की कगार पर है, तो आंसर था पहाड़ी बटेर। उसी प्रकार से दोस्तों एग्जाम में आपसे ये प्रश्न को घुमा के ऐसे ही पूछ लेगा, निम्न में से आसन कंजर्वेशन रिजर्व का राजा कहा जाने वाला पक्षी जो विलुप्त होने की कगार पर है कौन सा है, तो वह है दोस्तों प्लास फिश ईगल। तो प्रश्न कैसे ही भी पूछा जा सकता है, लेकिन आपको इसका एक्यूरेटली याद रहना चाहिए कि आसन कंजर्वेशन रिजर्व का राजा कहा जाता है प्लास फिश ईगल को, जिसे अभी वर्तमान में पुनः आसन बैराज क्षेत्र में देखा गया। यह क्या है, एक प्रवासी लुप्त पक्षी है। चलिए दूसरा प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड के पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन का क्या नाम है, या उत्तराखंड के पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन की स्थापना कहाँ की गई है, तो उत्तराखंड के पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन की स्थापना देहरादून में की गई है और इस रेडियो स्टेशन का नाम है दोस्तों ओहो रेडियो, ओहो रेडियो। और इस रेडियो स्टेशन का उद्घाटन तीन फरवरी को हमारे वर्तमान मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के द्वारा किया गया था और इसके संस्थापक के रूप में आरजे काव्य को जाना जाता है। ठीक है, वो बागेश्वर से ही संबंध है उनका। आरजे काव्य एफएम रेडियो में भी काम कर चुके हैं और उन्होंने ही पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन की स्थापना करी है देहरादून में, इसका नाम है ओहो रेडियो। तो प्रश्न आपसे इस प्रकार से बन सकता है दोस्तों कि उत्तराखंड का पहला digital radio station sorry radio station Oho radio कहाँ खोला गया है, तो देहरादून में खोला गया। या उत्तराखंड के पहले डिजिटल रेडियो स्टेशन का क्या नाम है, वो है ओहो रेडियो, याद रखना है देहरादून में खोला गया है। अब रेडियो से दोस्तों एक फैक्ट आता है कि रेडियो दिवस कब मनाया जाता है, तो तेरह फरवरी को ही रेडियो दिवस मनाया जाता है। कब? तेरह फरवरी को। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में किन स्थानों पर जैव विविधता विरासत स्थल या बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो उत्तराखंड में दोस्तों दो स्थान है, थल केदार नामक स्थान जो कि पिथौरागढ़ जनपद में पड़ता है और देवलसारी नामक स्थान जो कि टिहरी गढ़वाल जनपद में पड़ता है। इन दोनों स्थानों पर बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स बनाए जाने की घोषणा की गई है या जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किए जाने की घोषणा की गई है थल केदार को और देवलसारी को। याद रखना दोस्तों, अभी ये बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित नहीं हुई है या जैव विविधता विरासत स्थल घोषित नहीं हुए हैं, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि 22 मई तक जब हमारा जैव विविधता दिवस मनाया जाता है तब तक इसे बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित कर दिया जाएगा। तो इसलिए इंपोर्टेंट है। प्रश्न आपसे यहां से घुमा के भी पूछ सकता है कि थल केदार बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट कहाँ स्थित है, तो ये पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। और वहीं देवलसारी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट कहाँ स्थित है, ये हमारा टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। याद रखना दोस्तों आपको ये पॉइंट। इसी के साथ एक और पॉइंट आपको यहाँ से याद रखते हुए चलना है कि बायोडाइवर्सिटी डे यानी कि जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मई बहुत इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, 22 मई को बायोडाइवर्सिटी डे या जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। और उत्तराखंड के दो स्थानों थल केदार पिथौरागढ़ में पड़ता है और देवलसारी टिहरी में पड़ता है को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बनाए जाने की घोषणा की है। अगला प्रश्न, निजमुला घाटी पहुंचने वाले प्रथम मुख्यमंत्री बने त्रिवेंद्र सिंह रावत, तो निजमुला घाटी किस जनपद में स्थित है, यह प्रश्न पूछा गया। देखिए यहाँ से भी दो प्रश्न बनते हैं आपके कि निजमुला घाटी पहुंचने वाले प्रथम मुख्यमंत्री कौन बने हैं, तो प्रथम मुख्यमंत्री बने दोस्तों कौन? वर्तमान मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी निजमुला घाटी पहुंचने वाले प्रथम मुख्यमंत्री बने हैं। अगला प्रश्न यहीं से बनता है कि निजमुला घाटी किस जनपद में स्थित है? तो ये दोस्तों चमोली जनपद में स्थित है। वीवीआईएमपी क्वेश्चन है क्योंकि ट्रेंड में है, चल भी रहा है और एग्जाम में आपसे पूछा भी जा सकता है। तो निजमुला घाटी पहुंचने वाले प्रथम मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी बने हैं। और निजमुला घाटी किस जनपद में स्थित है? तो ये चमोली जनपद में स्थित है। यहीं से एक हमारा अगला प्रश्न, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि दुर्मीताल किस जनपद में स्थित है? दुर्मीताल दोस्तों चमोली जनपद में ही स्थित है। और किस घाटी में स्थित है पूछा जाएगा तो दुर्मीताल निजमुला घाटी में ही स्थित है। और इसी निजमुला घाटी में जाने वाले प्रथम मुख्यमंत्री बने हैं हमारे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, जो कि चमोली में ही स्थित है। निजमुला घाटी भी और दुर्मीताल भी, याद रखना दोस्तों आपको ये दोनों पॉइंट, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला हमारा प्रश्न है वही कि उत्तराखंड, एक मिनट, हाँ, उत्तराखंड की पहली बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट किसे घोषित किया गया है? तो उत्तराखंड की पहली बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया दोस्तों किसे? देवलसारी हेरिटेज साइट को। इंपोर्टेंट है कि उत्तराखंड की या उत्तराखंड का पहला जैव विविधता विरासत स्थल किसे घोषित किया गया है? तो देवलसारी जैव विविधता स्थल को ही दोस्तों या देवलसारी हेरिटेज साइट को ही उत्तराखंड का पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया। कहाँ है देवलसारी हेरिटेज साइट? तो ये दोस्तों टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। यहीं आपसे एक और प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड की दूसरी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट किसे घोषित किया गया है? तो दूसरी किया गया दोस्तों किसे? थल केदार को। थल केदार जो कि पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है, इसे दूसरी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया है। इंपॉर्टेंट दोस्तों ये प्रश्न है, एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। यहीं से एक प्रश्न और इंपॉर्टेंट है कि देवलसारी महादेव मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो देवलसारी महादेव जनपद मंदिर दोस्तों यह टिहरी गढ़वाल जनपद में ही स्थित है। अगला प्रश्न, पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने व पर्यटन को बढ़ाने हेतु सातवां गंगा क्याक महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो पर्यटन को बढ़ाने के लिए दोस्तों सातवां गंगा क्याक महोत्सव का आयोजन उत्तराखंड के ऋषिकेश के फूलचट्टी नामक स्थान पर किया गया है। इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न भी कि सातवां गंगा क्याक महोत्सव का आयोजन उत्तराखंड में कहां पर किया गया? तो फूलचट्टी ऋषिकेश में किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड की किस परियोजना को पर्यावरणीय स्वीकृति मिली है? यानी कि पर्यावरणीय स्वीकृति के कारण यह जो हमारी परियोजना थी इसका कार्य अटका हुआ था, लेकिन वर्तमान में इसे पर्यावरणीय स्वीकृति मिल गई है। तो कौन सी परियोजना है? वह है दोस्तों क्या? लखवाड़ जल विद्युत परियोजना, जो कि देहरादून में है। यमुना नदी पर यह परियोजना निर्मित है, 300 मेगावाट की परियोजना है, जिसे वर्तमान में पर्यावरणीय स्वीकृति मिल गई है। अब यहीं से प्रश्न ये बन सकता है आपसे कि लखवाड़ जल विद्युत परियोजना किस जनपद में स्थित है? देहरादून में। लखवाड़ जल विद्युत परियोजना कौन सी नदी पर बनाई जा रही है? तो यमुना नदी पर यह बनाई जा रही है। और यमुना नदी का उद्गम कहाँ से होता है? यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है। यह तो आप सभी लोगों को ही पता होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि उत्तराखंड में साइंस सिटी कहाँ बनाई जाएगी? तो झाझरा देहरादून में साइंस सिटी बनाई जा रही है। कौन सी सिटी? साइंस सिटी, ठीक है। देहरादून को दोस्तों पहले से ही वन नगर, सैन्य नगर या हम कह सकते हैं विज्ञान नगर, विज्ञान धाम के नाम से जाना जाता था। तो यही देहरादून के झाझरा नामक स्थान पर दोस्तों साइंस सिटी बनाई जा रही है। क्या? साइंस सिटी बनाई जा रही है, इंपोर्टेंट है। और साइंस सिटी के नाम से भी देहरादून को ही जाना जाता है। अब यहीं से दोस्तों एक हमारा काफी महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद यूकास्ट का गठन कब किया गया? तो 2005 में दोस्तों उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद यूकास्ट का गठन किया गया और इसका मुख्यालय है कहाँ पे दोस्तों? देहरादून में। याद रखना आपको, मुख्यालय है यूकास्ट का देहरादून में। और यह प्रश्न फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में भी पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न दोस्तों कि ब्राह्मी लिपि में संस्कृत अभिलेख की ईंट कहाँ से मिली है? तो अभी हाल ही में दोस्तों संस्कृत अभिलेख की एक ईंट मिली है जो कि मिली है बाड़ावाला यज्ञ वेदिका। आप लोगों ने पढ़ा होगा दोस्तों, अश्वमेध स्थल के रूप में या बाड़ावाला यज्ञ वेदिका देहरादून में स्थित है, वहीं से हमारी ब्राह्मी लिपि में संस्कृत अभिलेख की ईंट मिली हुई है। तो प्रश्न आपसे बन सकता है, निम्न में से किस स्थान पर हाल ही में संस्कृत अभिलेख की या संस्कृत में लिखी ब्राह्मी लिपि, संस्कृत के ब्राह्मी लिपि में लिखी ईंट प्राप्ति हुई है? तो हो जाएगा हमारा क्या, बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका देहरादून से, जगतग्राम नामक स्थान से हमें प्राप्त हुई है। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि ब्राह्मी लिपि में संस्कृत अभिलेख की ईंट कहाँ मिली है? तो जगतग्राम अश्वमेध स्थल बाड़ावाला यज्ञ वेदिका देहरादून से यह मिली हुई है। ठीक है, इंपॉर्टेंट। आप दोस्तों यहीं से मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जो ये बाड़ावाला यज्ञ वेदिका है इसका निर्माण किसने किया था या यहाँ पर अश्वमेध यज्ञ किसके द्वारा किया गया था? उत्तराखंड इतिहास का क्वेश्चन है, मैंने आपको इतिहास में भी काफी बार बताया है, पोस्टमार्टम में भी बताया है और यहाँ पे आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो वही बाड़ावाला यज्ञ वेदिका से हमें दोस्तों ये एक ईंट मिली है जिसमें संस्कृत अभिलेख और ब्राह्मी लिपि में लिखे लेख मिले हैं। अगला प्रश्न, भारतीय बॉक्सिंग के भीष्म पितामह कहे जाने वाले कैप्टन हरि सिंह थापा जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इंपॉर्टेंट है प्रश्न कि भारतीय बॉक्सिंग का भीष्म पितामह किसे कहा जाता था? तो कैप्टन हरि सिंह थापा जी को, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज थे, इन्हें भारतीय बॉक्सिंग का भीष्म पितामह कहा जाता था। इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब कैप्टन हरि सिंह थापा जी के बारे में दोस्तों थोड़ा सा एक दो फैक्ट जान लेते हैं। इनका संबंध किस क्षेत्र से था? इनका मुक्केबाजी से संबंध था। पहले एक अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज रहे, काफी सारे पदक इन्होंने जीते, उसके बाद ये मुक्केबाजी में कोच भी रहे। इसी कारण दोस्तों सन 2013 में इन्हें प्रथम उत्तराखंड द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह प्रश्न भी काफी इंपोर्टेंट है कि उत्तराखंड की प्रथम उत्तराखंड द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है? वो है कैप्टन हरि सिंह थापा जी, जिन्हें 2013 में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इन्हीं कैप्टन हरि सिंह थापा जी को दोस्तों उत्तराखंड बॉक्सिंग का जनक भी कहा जाता है और इनका जन्म दोस्तों हुआ था 14 अगस्त 1932 को उत्तर प्रदेश के झांसी में, लेकिन मूल रूप से इनका संबंध कहाँ से है? पिथौरागढ़ निवासी थे कौन? कैप्टन हरि सिंह थापा जी। इंपोर्टेंट है, भारतीय बॉक्सिंग के भीष्म पितामह जिनका हाल ही में निधन हो गया, कौन थे? कैप्टन हरि सिंह थापा जी थे। इनका संबंध है मुक्केबाजी से। प्रथम देवभूमि उत्तराखंड द्रोणाचार्य पुरस्कार भी इन्हीं को दिया गया था, कब? 2013 में। इंपोर्टेंट ये काफी प्रश्न है। उत्तराखंड बॉक्सिंग का जनक भी दोस्तों कैप्टन हरि सिंह थापा को ही कहा जाता है। बॉक्सिंग गुरु नाम से भी इनको ही जाना जाता है। थापा जी ने सन उन्नीस सौ अट्ठावन में आयोजित तृतीय एशियाई खेलों में रजत पदक भी जीता था। इनका जन्म 14 अगस्त 1932 को झांसी में हुआ था, लेकिन मूल रूप से इनका संबंध है पिथौरागढ़ जनपद से और पिथौरागढ़ जनपद के नैनी सैनी निवासी ये थे, जिनका हाल ही में निधन हो चुका है।
दोस्तों ये देवभूमि द्रोणाचार्य पुरस्कार जरूर याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न, हाल ही में उत्तराखंड के किस स्थान से पांच मुहाने वाली सुरंग मिली है? तो उत्तराखंड में दोस्तों जो हमारा लखनपुर बैराठ वाला क्षेत्र है, चौखुटिया अल्मोड़ा में पड़ता है, अल्मोड़ा जनपद में ही क्षेत्र पड़ता है, चौखुटिया के आसपास लखनपुर बैराठ वाला क्षेत्र, जहां से हमें पांच मुहानों वाली सुरंग मिली है, ठीक है। और कत्यूरियों की राजधानी के रूप में भी यह लखनपुर बैराठ क्षेत्र काफी फेमस था। द्वाराहाट और चौखुटिया के आसपास का क्षेत्र लखनपुर बैराठ क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। इसी के आसपास का क्षेत्र दोस्तों गेवाड़ घाटी के नाम से भी जाना जाता है। तो इंपोर्टेंट है, उत्तराखंड के किस स्थान से पांच मुहाने वाली सुरंग मिली है? तो लखनपुर बैराठ क्षेत्र जो कि चौखुटिया अल्मोड़ा जनपद में पड़ता है, वहीं से पांच मुहाने वाली सुरंग मिली है। और कत्यूरियों की राजधानी के रूप में भी यह लखनपुर बैराठ क्षेत्र को जाना जाता था। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का आयोग, उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो सेवा का अधिकार आयोग का आयुक्त दोस्तों हमारे अनिल रतूड़ी जी को नियुक्त किया गया है। इससे पहले आपको पता होगा कि अनिल रतूड़ी जी पुलिस महानिदेशक थे, ठीक है, लेकिन वर्तमान में चेंज हो गए हैं। और वर्तमान समय पे हमारे पुलिस महानिदेशक कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि जनवरी माह में मैंने आपको उनके बारे में काफी बार बताया हुआ है। तो उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का नया आयुक्त किसे नियुक्त किया गया? अनिल रतूड़ी जी को नियुक्त किया गया है। अब यहीं से बात आती है उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग लागू कब से हुआ? तो 2011 से आयोग लागू हुआ। और उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का गठन कब हुआ? ये हुआ था 2014 में। और वर्तमान में इसका आयुक्त दोस्तों अनिल रतूड़ी जी को बनाया गया है। तो प्रश्न यहाँ से दो बन सकते हैं कि उत्तराखंड लोक उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का लागू कब से हुआ? तो लागू हुआ 2011 से। और उत्तराखंड सेवा का अधिकार आयोग का गठन कब हुआ? तो 2014 में। अगला प्रश्न है, आपके द्वार पहुंचा हरिद्वार अभियान की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो आपके द्वार पहुंचा हरिद्वार अभियान की शुरुआत गायत्री तीर्थ शांति कुंज के द्वारा की गई है। क्या गायत्री तीर्थ शांति कुंज के द्वारा आपके द्वार पहुंचा हरिद्वार अभियान की शुरुआत की गई है। अगला और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों ये है कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से प्राकृतिक आपदा कब आई? तो आप सभी लोगों को पता होगा कि 7 फरवरी 2021 को चमोली जनपद में तपोवन के आसपास का क्षेत्र या ऋषिगंगा घाटी के आसपास के क्षेत्र में ग्लेशियर टूटने से एक काफी बड़ी प्राकृतिक आपदा आई, जिसमें काफी सारे लोग गुम हो गए हैं, काफी सारे लोगों की मृत्यु हो चुकी है और एक विनाशकारी आपदा के रूप में इसे देखा जा रहा है। और काफी सारे लोग दोस्तों काफी इंपैक्ट भी पड़ा है। हमारी दो तो जल विद्युत परियोजनाएं इसमें नष्ट हो गई हैं, ग्लेशियर फट गया, काफी सारे लोगों के जीवन की क्षति हो गई है, विकास कार्य रुक गए हैं, काफी मतलब अभी भी माना जा रहा है कि पचास से ज्यादा या सौ के आसपास लोग ऐसे हैं कि जो अभी भी लापता बताए जा रहे हैं, उनकी लाशें तक नहीं मिल रही है। तो काफी एक बड़ी प्राकृतिक त्रासदी कहेंगे, इसलिए ये टॉपिक हमारा काफी इंपोर्टेंट बन जाता है दोस्तों कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से प्राकृतिक आपदा कब आई? तो ये आई थी सात फरवरी 2021 को। अब दोस्तों एक ग्लेशियर टूटा तो ये किस पर्वत का भाग था? तो रांथी पर्वत पड़ता है दोस्तों हमारा कहाँ पे? चमोली जनपद में, ठीक है, रांथी पर्वत, इसे रांठी पर्वत भी कहा जाता है। तो रांथी पर्वत या रांठी पर्वत का ही एक भाग दोस्तों जो कि उससे टूट कर नीचे गिर गया।
उसी के कारण यह प्राकृतिक आपदा आई। ऐसा माना गया कि रांथी पर्वत का कुछ भाग बीच में से खोखला होकर वो हैंगिंग रूप में टूट गया और उसके बाद में वो नीचे उसने एक ताल का निर्माण किया और उसके बाद में जैसे उसका भूखंड उस ताल के ऊपर गिरा उसके बाद में काफ़ी बड़ी हमारी आपदा आई, जिसे हम चमोली में ग्लेशियर टूटने से प्राकृतिक आपदा के रूप में जान रहे हैं। इसे ऋषिगंगा तपोवन आपदा के नाम से भी आप जान सकते हैं, ठीक है। तो सात फरवरी 2021 को यह आपदा आई थी, इंपोर्टेंट है, ठीक है। किस पर्वत के कारण आई थी? तो रांथी पर्वत स्थित हैंगिंग ग्लेशियर के टूटने से। देखिए दोस्तों, टूटते हुए ग्लेशियर को हैंगिंग ग्लेशियर कहा जाता है, ऐसा नहीं है कि ये हैंगिंग ग्लेशियर होगा, ठीक है। जैसे रांथी पर्वत है तो रांथी पर्वत का ही कुछ भाग रांथी ग्लेशियर भी कहा जाता है। आपसे प्रश्न बन सकता है कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से जो प्राकृतिक आपदा आई तो उसमें से मुख्यतः किस पर्वत के कारण यह आपदा आई थी? तो रांथी पर्वत के कारण यह आपदा आई थी, या रांथी पर्वत का ही कुछ भाग रांथी ग्लेशियर का भी था, तो रांथी ग्लेशियर के कुछ भाग के कारण यह हमारी आपदा आई थी और रांथी ग्लेशियर के टूटे हुए भाग को ही हैंगिंग ग्लेशियर कहा गया है। तो इंपॉर्टेंट है कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से जो प्राकृतिक आपदा कब आई? सात फरवरी 2021 को आई। रांथी पर्वत या रांथी ग्लेशियर से एक उसका टुकड़ा टूटा जिसे हम हैंगिंग ग्लेशियर कहते हैं, उसके बाद में हमारी यह आपदा आई, ऐसा माना जाता है, जिसमें हमारा ऋषिगंगा तपोवन पावर प्रोजेक्ट और विष्णुगाड़ प्रोजेक्ट भी ध्वस्त हो गए हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ऋषिगंगा तपोवन क्षेत्र में प्राकृतिक आपदा कब आई, ये भी आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है, तो सात फरवरी 2021 को आई थी। अब देखिए दोस्तों, एक पॉइंट आप यहाँ से जरूर याद रख लीजिएगा, आपका कोई भी एग्जाम हो आपदा से प्रश्न जरूर पूछेगा और 110% मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, सभी आपदाएं आपको याद रखनी है और किस आपदा में कौन सा मिशन चला था यह भी आपको जरूर याद रखना है। अगर हम बात करें इस प्राकृतिक आपदा की जो सात फरवरी 2021 को आई थी, इसमें जो ऑपरेशन चलाया गया था वो चलाया गया था ऑपरेशन टनल। ऑपरेशन टनल दोस्तों इसमें चलाया गया था, ठीक है। और ऑपरेशन टनल का मतलब क्या है कि आपको पता होगा कि जब ये आपदा आई तो टनल में काफी सारे लोग फंस गए थे जल विद्युत परियोजना की टनल में, तो उनको बचाने के लिए जो रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया उसी का नाम दिया गया क्या, ऑपरेशन टनल। लेकिन काफी कम लोगों की जान दोस्तों इसमें बच पाई, क्योंकि ऐसा माना गया था कि काफी समय लग गया था, मलबा काफी ज्यादा जमा हो गया था, जिस कारण ये रेस्क्यू ऑपरेशन उतना सफल नहीं हो पाया, ठीक है। लेकिन आपको वर्तमान में इससे संबंधित सारे फैक्ट दोस्तों याद करते हुए चलने हैं, कैसा ही भी प्रश्न आपसे एग्जाम में यहाँ से पूछा जा सकता है कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से प्राकृतिक आपदा आई सात फरवरी 2021 को, या ऋषिगंगा तपोवन में ग्लेशियर टूटने से प्राकृतिक आपदा सात फरवरी 2021 को आई। जो ग्लेशियर टूटा हुआ रांथी पर्वत का भाग था, इसी कारण हम उसे रांथी ग्लेशियर भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है। क्या, रांथी ग्लेशियर। और ये कहाँ स्थित है? चमोली में ही स्थित है। और इसी से जो हमारा भाग टूटा उसे हम हैंगिंग ग्लेशियर फिर कहते हैं। ऋषिगंगा तपोवन पावर प्रोजेक्ट ध्वस्त हो गया, विष्णुगाड़ जो पावर प्रोजेक्ट था हमारा या जल विद्युत परियोजना थी वह भी इसमें ध्वस्त हो चुकी है, ठीक है। अब ऋषिगंगा नदी में बाढ़ आई, ऋषिगंगा के कारण दोस्तों इसमें पश्चिमी धौलीगंगा में भी बाढ़ आई। पश्चिमी धौलीगंगा और ऋषिगंगा क्षेत्र के आसपास जो हमारा रैणी वाला क्षेत्र है, ऋषिगंगा घाटी क्षेत्र को सबसे ज्यादा नुकसान इसमें पहुंचा है। तो प्रश्न आपसे इस प्रकार से बन सकता है कि चमोली में ग्लेशियर टूटने से आई प्राकृतिक आपदा में सबसे प्रभावित क्षेत्र कौन सा था, तो वो था दोस्तों हमारा क्या, ऋषिगंगा घाटी वाला क्षेत्र, वह हमारा सबसे ज्यादा इसमें प्रभावित हुआ था, क्योंकि ऋषिगंगा घाटी में ही उसका दोस्तों जल आया था, ठीक है। इसी के साथ में जो ऋषिगंगा है किसकी सहायक नदी है दोस्तों? यह पश्चिमी धौलीगंगा की सहायक नदी है, जिस कारण ऋषिगंगा का जल स्तर बढ़ा तो पश्चिमी धौलीगंगा का भी जल स्तर बढ़ा। और इसी के पश्चिमी धौलीगंगा दोस्तों हमारी अलकनंदा की एक सहायक नदी है, जिस कारण अलकनंदा नदी का भी इसमें जल स्तर बढ़ गया था। बाकी काफी चीजें आप लोग ने न्यूज़पेपर में पढ़ी होंगी। अगला पॉइंट यही चाहता है कि हैंगिंग ग्लेशियर या रांथी ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो ये चमोली में ही स्थित है और करीबन करीब छप्पन सौ मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है और रांथी पर्वत का एक भाग माना जाता है इस रांथी ग्लेशियर को या हैंगिंग ग्लेशियर को, ठीक है। और चमोली में स्थित है, चमोली की ऋषिगंगा घाटी में। और ऋषिगंगा घाटी या नीति घाटी आपदा का कारण दोस्तों इसी हैंगिंग ग्लेशियर को या रांथी ग्लेशियर के टूटने को माना जा रहा है, ठीक है। तो ऋषिगंगा घाटी या नीति घाटी आपदा का कारण क्या था? हैंगिंग ग्लेशियर या रांथी ग्लेशियर था। इंपोर्टेंट है दोस्तों ये पॉइंट, सात फरवरी दो हज़ार इक्कीस और ऑपरेशनल टनल, ऑपरेशन टनल, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा कि उत्तराखंड में किसे नगर पंचायत का दर्जा दिया जाए, दिया जाने की घोषणा की जाएगी, की गई है मतलब, ठीक है। तो दोस्तों मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने अभी हाल ही में घोषणा की है कि गुप्त काशी को भी नगर पंचायत का दर्जा दिया जाएगा। अभी ऑफिशियली तौर पर दिया नहीं गया दोस्तों, लेकिन दिए जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न कि शिल्प बाजार उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो देहरादून में दोस्तों शिल्प बाजार स्थित है और यहीं पर गांधी शिल्प मेले का उद्घाटन भी किया गया था अभी हाल ही में फरवरी के माह में, इसलिए ये पॉइंट हमारा इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड में शिल्प बाजार कहाँ स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है। यहीं से एक प्रश्न दोस्तों एग्जाम में हाल ही में पूछा गया था कि उत्तराखंड में रानीखेत से संबंधित कोई बाजार पूछा गया था, ठीक है, लाल कुर्ती बाजार। हाँ, उत्तराखंड में लाल कुर्ती बाजार कहाँ स्थित है? तो आपको याद होना चाहिए लाल कुर्ती बाजार दोस्तों कहाँ है? रानीखेत में स्थित है। इसी प्रकार से शिल्प बाजार भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न, भारत में सौ फीसदी साक्षरता वाला जिला कौन बना है दोस्तों? तो देहरादून जनपद हमारा भारत में हंड्रेड परसेंट साक्षरता वाला जिला बन गया है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में या हम कहें कुमाऊं में बर्ड टूरिज्म के लिए कुमाऊं में सबसे उपयुक्त घाटी कौन सी है जहां पर बर्ड टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा सकता है? तो वह दोस्तों क्या मंदाल घाटी, जो कि Ramnagar Jim Corbett national park के अंतर्गत ही ये घाटी आती है, जिसे बर्ड टूरिज्म के लिए कुमाऊं में सबसे उपयुक्त घाटी के नाम से भी जाना गया है। वहीं आपसे पूछा जाएगा अगर गढ़वाल में बर्ड टूरिज्म के लिए सबसे उपयुक्त घाटी कौन सी हो जाएगी, तो आसन बैराज वाला क्षेत्र हो जाएगा गढ़वाल में। लेकिन कुमाऊं में सबसे उपयुक्त घाटी जो कि बर्ड टूरिज्म के लिए है वह है मंदाल घाटी। प्रश्न आपसे बन सकता है मंदाल घाटी जो कि बर्ड टूरिज्म हेतु प्रसिद्ध है किस जनपद में स्थित है? तो नैनीताल जनपद में यह मेनली स्थित है, रामनगर के आसपास यह घाटी स्थित है। अगला प्रश्न है कि वायु प्रदूषण को कम करने के लिए देश के अठारह शहरों में सिटी फॉरेस्ट के लिए चुने गए उत्तराखंड के कौन कौन से शहर चुने गए हैं? ठीक है, तो देहरादून और हरिद्वार को दोस्तों वायु प्रदूषण को कम करने के लिए देश के अठारह शहरों में चुना गया है। इंपोर्टेंट है कि वायु प्रदूषण को कम करने के लिए देश के अठारह शहरों में से सिटी फॉरेस्ट के लिए चुने गए उत्तराखंड के शहर कौन कौन से हैं? तो वह है देहरादून और हरिद्वार। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड में तोता घाटी कहाँ स्थित है? तो, तो तोता घाटी दोस्तों टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है, ठीक है। अब टिहरी के साथ साथ ही इसका कुछ क्षेत्र दोस्तों हमारा चमोली में भी पड़ता है। मेनली ये तोता घाटी हमारी ऋषिकेश बद्रीनाथ हाईवे पर स्थित मानी जाती है, ठीक है। और तोता सिंह के प्रयास के कारण यह घाटी का निर्माण हुआ था। ऐसा माना गया है कि तोता सिंह ने अपने अकेले के दम पर इस घाटी को तोड़कर यहाँ से सड़क बनाई थी, जिस कारण नरेंद्र शाह ने अपने समय पर इसी घाटी का नाम या तोता शाह के द्वारा तोताराम के द्वारा जो भी घाटी बनाई गई थी या जो भी रोड बनाई गई थी वहाँ पे, उसी के बाद में उन्होंने घोषणा करी कि इस घाटी को आज से तोता घाटी के नाम से जाना जाएगा। ये तोता घाटी कहाँ स्थित है? टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। और अगर राजमार्ग पूछेगा तो ऋषिकेश बद्रीनाथ हाईवे पर यह स्थित है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय वैदिक महाविद्यालय का निर्माण कहाँ किया जाएगा? ठीक है, तो अभी दोस्तों हाल ही में हमारे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने घोषणा करी है कि उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय वैदिक महाविद्यालय या उत्तराखंड वैदिक स्कूल का निर्माण किया जाएगा कहाँ पे? टिहरी झील के किनारे भागीरथी नदी के तट पर। तो प्रश्न बन सकता है उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय वैदिक महाविद्यालय का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो टिहरी गढ़वाल जनपद में किया जाएगा, टिहरी झील के किनारे। कौन से? टिहरी झील के किनारे, ठीक है। और भागीरथी नदी के किनारे यह स्थित है हमारा टिहरी झील, तो यहीं पर हमारा वैदिक महाविद्यालय का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। अब अभी दोस्तों हाल ही में टिहरी झील महोत्सव का भी आयोजन हुआ है। तो इस टिहरी झील महोत्सव कब से कब तक आयोजित हुआ दोस्तों? 16 से 17 फरवरी को टिहरी झील महोत्सव का आयोजन भी किया है। शुभारंभ किसने किया था? त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने किया था। तो प्रश्न बन सकता है आपसे, टिहरी झील महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? टिहरी में मनाया जाता है। और वाटर स्पोर्ट्स को टिहरी में विकसित किया जा रहा है दोस्तों। टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इस टिहरी झील महोत्सव का आयोजन टिहरी में किया गया था सोलह से सत्रह फरवरी के मध्य में त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के द्वारा। इसी टिहरी झील महोत्सव में दोस्तों इस बार यह घोषणा हुई है कि अगली बार से यह जो उत्सव है बसंत पंचमी के अवसर पर मनाया जाएगा। कब? बसंत पंचमी के अवसर पर यह मनाया जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, गैरसैंण में विधानसभा सत्र कब आयोजित किया जाएगा? आपको बताइए दोस्तों, हमारे उत्तराखंड में दो विधानसभाएं, मतलब दो विधानसभा भवन हमारे स्थित हैं। एक है देहरादून में और दूसरा विधानसभा भवन है गैरसैंण में। देहरादून हमारे राज्य की अस्थायी राजधानी है और गैरसैंण हमारे राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। तो दो विधानसभा भवन है देहरादून में और गैरसैंण में। तो अभी वर्तमान में दोस्तों जो विधानसभा सत्र आयोजित हो रहा है वो गैरसैंण में आयोजित कराया जा रहा है। इसीलिए इंपोर्टेंट है कि गैरसैंण में विधानसभा सत्र का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? एक से लेकर के दस मार्च तक दोस्तों गैरसैंण में विधानसभा सत्र का आयोजन किया जाएगा। और दो विधानसभा भवन है उत्तराखंड में, याद रखना है, देहरादून में और गैरसैंण में। गैरसैंण का प्राचीन नाम आपको पता ही होगा दोस्तों, चंद्रनगर भी गैरसैंण को कहा जाता है। गैरसैंण का ही दूसरा नाम उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी भी गैरसैंण ही है, ठीक है, इंपोर्टेंट है। और कौन सी पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है? दूधातोली पर्वत श्रृंखला वाले भाग के अंतर्गत हमारा गैरसैंण आता है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड का बजट कब पेश किया जाएगा? तो चार मार्च को उत्तराखंड का बजट पेश किया जाएगा, चार मार्च को, ठीक है। अगला प्रश्न, साइबर सेफ पर शिकायतें दर्ज करने के मामले में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है? ठीक है, तो साइबर सेफ पर शिकायतें दर्ज करने के मामले में देश में उत्तराखंड राज्य का स्थान है चौथा, कि उत्तराखंड में देश में चौथी सर्वाधिक शिकायतें साइबर सेफ पर उत्तराखंड के अंतर्गत दर्ज की गई हैं। ये भी अच्छा प्रश्न है, प्रश्न अगर पूछा जाए एग्जाम में तो कि साइबर सेफ पर शिकायतें दर्ज करने के मामले में देश में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो चौथा स्थान है। दोस्तों मैं एक से दो बार ये चीजें इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको थोड़ा सा रिकॉल हो सके, आपको याद करने में भी ये चीजें आसानी रहे। आपको बताइए अभी कुंभ मेले का आयोजन होना है, तो कुंभ मेले में कोविड जांच हेतु किस तकनीक का प्रयोग किया जाएगा? तो दोस्तों क्रिस्पर तकनीक का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। कौन सी तकनीक? क्रिस्पर तकनीक। तो प्रश्न आपसे इस प्रकार से बन सकता है कि क्रिस्पर तकनीक का संबंध किससे है? तो कोविड नाइन्टीन की जांच हेतु है, ठीक है। यह प्रश्न बन सकता है कोविड नाइन्टीन की जांच हेतु क्रिस्पर तकनीक का प्रयोग कहाँ किया गया? तो कुंभ मेले में किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल योगा महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो सीसम झाड़ी मुनि की रेती ऋषिकेश में दोस्तों इंटरनेशनल योगा महोत्सव 2021 का आयोजन किया जाएगा। ऋषिकेश को योग नगरी के नाम से भी जाना जाता है, इसी कारण इंटरनेशनल योगा महोत्सव 2021 या इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल 2021 का आयोजन ऋषिकेश में किया जाएगा एक से सात मार्च तक, और ऋषिकेश स्थित शीशम झाड़ी नामक स्थान पर यह किया जाएगा, ठीक है। अब ये मुनि की रेती दोस्तों कभी कभी टिहरी गढ़वाल के लिए भी मुनि की रेती शब्द का प्रयोग किया जाता है और ऋषिकेश के लिए, ठीक है। तो आपको दोनों कंडीशन में इसको मुनि की रेती को याद करते हुए चलना पड़ेगा। अगला प्रश्न, देश के प्रथम integrated fire command and control centre की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो देश के प्रथम integrated fire command and control centre की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून में की जाएगी, ये आपको याद रखना है। अच्छा प्रश्न है, आने वाले एग्जाम में पूछा जाता है कि देश का प्रथम integrated fire command and control centre की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून में की जाएगी। और मेनली इसका जो भी दोस्तों हमारे वनाग वनाग्नि होती है या वो जंगलों में आग लग जाती है, उससे बचाव के लिए, उससे संबंधित नीतियां बनाने के लिए, वनों का विकास करने के लिए इस सेंटर की स्थापना की जाएगी। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के कृषि उत्पादों को क्या नाम दिया गया? तो उत्तराखंड के कृषि उत्पादों को थ्री के नाम दिया गया। क्या थ्री के? थ्री के का संबंध क्या है? कृषि किसान कल्याण, कृषि एवं किसान कल्याण से थ्री के का संबंध है, जो कि कृषि उत्पादों को थ्री के नाम दिया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों कि पशुपालन करने वाली महिलाओं को सस्ते दर पर चारा उपलब्ध कराने जाने हेतु मुख्यमंत्री घसियारी योजना की घोषणा कब की गई है? तो 19 फरवरी 2021 को मुख्यमंत्री घसियारी योजना की शुरुआत की गई है। इंपोर्टेंट है, घसियारी किसको कहा जाता है दोस्तों? घास काटने वालों को। तो मुख्यमंत्री साहब ने अभी हाल ही में पशुपालन करने वाली महिलाओं के लिए सस्ते दर पर उनको चारा देने के लिए इस मुख्यमंत्री घसियारी योजना की आ, को शुरुआत करने की घोषणा करी है उन्नीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। अभी घोषणा हुई है दोस्तों, लेकिन शुरुआत नहीं हुई है। जब से शुरुआत होगी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा है, अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आपसे पूछा भी जा सकता है। अगला प्रश्न कि शिला समुद्र ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो चमोली जनपद में दोस्तों हमारा शिला समुद्र ग्लेशियर स्थित है। और यह ग्लेशियर चर्चाओं में इसलिए आया है दोस्तों क्योंकि अभी जब हमारा आपको पता ही है कि हैंगिंग ग्लेशियर जो हम रांती ग्लेशियर कह रहे हैं, उसके टूटने से हमारी आपदा आई और काफी नुकसान हुआ। तो शिला समुद्र ग्लेशियर में भी दोस्तों ऐसा कहा जा रहा है कि इसके भी टूटने के चांसेस बने हुए हैं और यह ग्लेशियर उससे भी अधिक नुकसान पहुंचा सकता है। इसी कारण इंपॉर्टेंट है कि शिला समुद्र ग्लेशियर कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है। और शिला समुद्र क्षेत्र भी दोस्तों हमारा चमोली में ही स्थित है, जो कि नंदा राजजात यात्रा का सोलहवां पड़ाव है। क्या? शिला समुद्र क्षेत्र, ठीक है। और इस ग्लेशियर के बारे में कहा जाता है, शिला समुद्र ग्लेशियर के बारे में, कि पहले इसकी तलहटी पर एक या दो छिद्र थे, लेकिन वर्तमान में इसकी तलहटी पर इतने छिद्र हो चुके हैं कि ये ग्लेशियर कभी भी टूट सकता है और एक भयंकर त्रासदी मचा सकता है। इसलिए इंपोर्टेंट है, शिला समुद्र ग्लेशियर चमोली जनपद में स्थित है। नंदा राजजात यात्रा का सोलहवां पड़ाव है शिला समुद्र स्थल, जो कि नंदाकिनी नदी के किनारे स्थित ग्लेशियर के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, अठारहवां C S I S I G e governance award किस राज्य को मिला है? तो अभी हाल ही में दोस्तों हमारे उत्तराखंड राज्य को अठारहवां C S I S I G e governance award से सम्मानित किया गया है।
अगला प्रश्न है कि ई मंत्रिमंडल के लिए अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य को प्रदान किया गया? तो ई मंत्रिमंडल के लिए दोस्तों पूरे भारत में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस उत्तराखंड राज्य को प्रदान किया गया अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है, अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस। और अठारहवां C S I S I G governance award भी हमारा उत्तराखंड को ही प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न, खेलो इंडिया विंटर गेम्स में स्की माउंटेनिंग, ठीक है, स्की माउंटेनिंग प्रतियोगिता में प्रथम स्थान किस राज्य ने हासिल किया है? तो उत्तराखंड ने दोस्तों अभी हाल ही में स्की माउंटेनिंग जो प्रतियोगिता है विंटर गेम्स में, अभी आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर के गुलबर्ग नामक स्थान पे खेलो इंडिया विंटर गेम्स का आयोजन किया गया था, उसी में स्की माउंटेनिंग नामक प्रतियोगिता में उत्तराखंड राज्य ने प्रथम स्थान हासिल किया है। पूरे खेलो इंडिया विंटर गेम्स में नहीं दोस्तों, ओनली स्की माउंटेनिंग प्रतियोगिता में, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न, विश्व में पर्यटकों की पसंदीदा पार्कों में जिम कार्बेट नेशनल पार्क का कौन सा स्थान है? तो देखिए दोस्तों अभी हाल ही में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ 25 नेशनल पार्कों की एक रिपोर्ट आई है, जिसके तहत विश्व में पर्यटकों के पसंदीदा पार्कों में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, यानी कि दूसरे स्थान पर स्थान पर सर्वाधिक जो पर्यटक जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में आना पसंद करते हैं पूरे भारत में। याद रखना आपको कि 25 नेशनल पार्कों की सूची में विश्व में पर्यटकों के पसंदीदा पार्क के रूप में उत्तराखंड का कौन सा नेशनल पार्क चयनित किया गया है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को चयनित किया गया है और दूसरे स्थान पर, ठीक है, कौन सा दूसरे स्थान पर इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा दोस्तों, काफी गर्व की बात है कि देश के या दुनिया के, सॉरी दुनिया के 25 नेशनल पार्क में से दूसरा स्थान मिला जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को पर्यटकों की पसंदीदा के आधार पर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सर्वाधिक तीव्रता से पीछे खिसकता ग्लेशियर कौन सा है? तो उत्तराखंड में दोस्तों सर्वाधिक तीव्रता से जो ग्लेशियर पीछे खिसक रहा है या जो ग्लेशियर हम कह सकते हैं कि पिघल रहा है वो है गंगोत्री ग्लेशियर। काफी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है और इसकी रफ्तार है 20 मीटर प्रति वर्ष की रफ्तार से दोस्तों ये ग्लेशियर हमारा पीछे खिसकता हुआ जा रहा है या लुप्त होता जा रहा है या पिघलता जा रहा है, ठीक है। और नॉर्मली अगर पूछा जाए उत्तराखंड में ग्लेशियरों के पिघलने की या ग्लेशियरों के पीछे खिसकने की नॉर्मल आंकड़ा क्या है, वो है 10 मीटर प्रति वर्ष, ठीक है। लेकिन गंगोत्री ग्लेशियर जो है हमारा कहाँ पड़ता है दोस्तों? उत्तर काशी जनपद में स्थित है गंगोत्री ग्लेशियर। गंगा नदी का उद्गम या भागीरथी नदी का उद्गम गंगोत्री ग्लेशियर स्थित गोमुख नामक स्थान से ही माना जाता है। इसी कारण ये प्रश्न हमारा इंपोर्टेंट है कि सर्वाधिक तीव्रता से खिसकने वाला ग्लेशियर या पीछे खिसकने वाला ग्लेशियर वर्तमान में कौन है हमारा, वो है गंगोत्री ग्लेशियर। और कितनी तीव्रता से खिसक रहा है? 20 मीटर प्रति वर्ष की तीव्रता से खिसक रहा है। अब यहीं से दोस्तों हमारा एक प्रश्न एक एग्जाम में भी पूछा गया था कि ग्लेशियरों के पिघलने का सबसे प्रमुख कारण क्या है? तो ग्लेशियरों के पिघलने का सबसे प्रमुख कारण है दोस्तों क्या? ग्रीन हाउस गैस है। ग्रीन हाउस गैस है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा प्रश्न है कि मिस उत्तराखंड 2021 अवार्ड किसे दिया गया है? तो शालिनी डोभाल जी को मिस उत्तराखंड 2021 अवार्ड दिया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किन दो व्यक्तियों को या बालकों को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो सनी और मोहन चंद्र उप्रेती जी को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में सॉरी पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य कौन बना है? और यह प्रश्न दोस्तों वी वी I am P है, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड को शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य बन गया है उत्तराखंड। अभी तक दोस्तों उत्तराखंड में क्या था, महिला कमांडो शामिल नहीं थी उत्तराखंड पुलिस में। इसी कारण उत्तराखंड पुलिस के द्वारा अभी 22 सदस्यीय महिला पुलिस के दल को महिला कमांडो स्क्वाड में शामिल कर लिया गया है और महिला कमांडो स्क्वाड में शामिल होने वाला देश का चौथा राज्य बन गया कौन सा, Uttarakhand. V V I M P प्रश्न है कि पुलिस में महिला कमांडो स्क्वाड शामिल करने वाला देश का चौथा राज्य बनाया गया उत्तराखंड और बाईस सदस्यीय महिलाओं का यह दल है महिला कमांडो स्क्वाड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न कि देश भर में बेसिक जूनियर कक्षाओं के लिए किए गए नए प्रयोग और कोर्स का तुलनात्मक अध्ययन करने के पश्चात बेस्ट करिकुलम अवार्ड या सर्वश्रेष्ठ पाठ्यक्रम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो हमारे उत्तराखंड के दोस्तों जो सरकारी पाठ्यक्रम है आनंदम पाठ्यक्रम को सर्वश्रेष्ठ पाठ्यक्रम का अवार्ड दिया गया है। इंपॉर्टेंट चीज है, काफी बड़ी बात है हमारे उत्तराखंड राज्य के लिए कि उत्तराखंड का जो पाठ्यक्रम है आनंदम पाठ्यक्रम या आनंदम पाठ्यक्रम, इसे दोस्तों पूरे भारत में प्रयोग तथा कोर्स के तुलनात्मक अध्ययन करने के बाद में बेस्ट करिकुलम अवार्ड तथा सर्वश्रेष्ठ पाठ्यक्रम अवार्ड का सम्मान दिया गया है। इंपॉर्टेंट ये दोस्तों काफी प्रश्न है, तो एग्जाम में इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है कि उत्तराखंड के किस पाठ्यक्रम को सर्वश्रेष्ठ पाठ्यक्रम पुरस्कार के अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो हो जाएगा हमारा आनंदम पाठ्यक्रम को। आगे बात करते हैं, अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि किसान सम्मान निधि राष्ट्रीय पुरस्कार उत्तराखंड के कितने जनपदों को दिया जाएगा? तो किसान सम्मान निधि राष्ट्रीय पुरस्कार उत्तराखंड के तीन जिलों को दिया जाएगा, देहरादून, नैनीताल और उधम सिंह नगर। याद रखना आपको कि किसान निधि, किसान सम्मान निधि राष्ट्रीय पुरस्कार से उत्तराखंड के कितने जिलों को सम्मानित किया जाएगा? तीन जिले। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के सीनियर क्रिकेट टीम के कोच कौन बने हैं दोस्तों? हाल ही में मनीष झांझी उत्तराखंड के सीनियर क्रिकेट टीम के कोच बने। आप लोगों को ज्ञात होगा कि अभी कुछ समय पहले हमारे वसीम जाफर को सीनियर क्रिकेट टीम का कोच बनाया गया था, लेकिन वसीम जाफर और क्रिकेट बोर्ड के बीच में काफी सारा विवाद हो गया, जिस कारण वसीम जाफर जी ने इस कोच के पद से क्या दे दिया था, इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद में वर्तमान में उत्तराखंड के सीनियर क्रिकेट टीम के कोच किसे बनाया गया है? ये बनाया गया मनीष झा को। याद रखना है दोस्तों आपसे, आपको ये प्रश्न है कि उत्तराखंड में सीनियर क्रिकेट टीम का कोच किसे बनाया गया? मनीष झा को बनाया गया है और इन्होंने वसीम जाफर का स्थान लिया है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड जन औषधि केंद्र कहाँ खोले जाएंगे? तो उत्तराखंड में दोस्तों गढ़ी कैंट और प्रेमनगर देहरादून में जन औषधि केंद्र खोले जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न, शिक्षा के क्षेत्र में देश के प्रमुख राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो शिक्षा के क्षेत्र में देश के प्रमुख राज्यों में उत्तराखंड तीसरे स्थान पर है, ऐसा कहते हैं हमारे मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी। ठीक है, एक्चुअलिटी में दोस्तों एक आंकड़ा सही है गलत है ये मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का एक स्टेटमेंट में पढ़ रहा था, वहां पे लिखा गया कि शिक्षा के क्षेत्र में देश के प्रथम राज्यों में या प्रमुख राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है, तो ये तीसरा स्थान है। अगला प्रश्न दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है कि उत्तराखंड में मशरूम गर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? तो दिव्या रावत जी को उत्तराखंड में मशरूम गर्ल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इन्हें अभी हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा उर्वरक मंत्रालय में फर्टिलाइजर एडवाइजरी फॉर्म सलाहकार भी नियुक्त किया गया है। याद रखना है कि केंद्र सरकार द्वारा उर्वरक मंत्रालय में फर्टिलाइजर एडवाइजरी फॉर्म सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है या एडवाइजरी फॉर्म सलाहकार इनमें से किसे नियुक्त किया गया, तो दिव्या रावत जी ने मशरूम गर्ल या मशरूम की खेती के लिए जो काफी प्रचलन में आई थी उन्हें ही दोस्तों यह एडवाइजरी फॉर्म का सलाहकार नियुक्त किया गया है। इंपोर्टेंट प्रश्न है, आगे बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि उत्तराखंड मास्टर्स स्टेट एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड मास्टर्स स्टेट एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन दोस्तों हमारा देहरादून में कराया गया था। कहाँ पे? देहरादून में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में ऊर्जागिरी अभियान का संबंध किससे है? बिजली चोरी को रोकने के संबंध में ऊर्जागिरी अभियान संबंधित है, इंपोर्टेंट है, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के प्रमुख शहरों में बिजली चोरी रोकने हेतु क्या शुरू किया गया है? स्मार्ट मीटर व्यवस्था, स्मार्ट मीटर व्यवस्था शुरू की गई है बिजली चोरी को रोकने हेतु। मेनली हरिद्वार, देहरादून, उधम सिंह नगर इन क्षेत्रों में यह स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे ताकि बिजली चोरी रुके और कुंभ मेले में किसी प्रकार का कोई ऐसा इंटरप्शन ना आए, बिजली को लेकर के ट्रिपिंग ना आए और बिजली चोरी ना हो, बिजली का सदुपयोग हो। इस कारण दोस्तों स्मार्ट मीटर व्यवस्था शुरू की गई है बिजली चोरी को रोकने हेतु। याद रखना है आपको यह स्मार्ट मीटर व्यवस्था। प्रश्न आपसे इस प्रकार से ही बन सकता है कि बिजली चोरी को रोकने हेतु किस राज्य के द्वारा स्मार्ट मीटर व्यवस्था या स्मार्ट मीटर व्यवस्था शुरू की गई है? तो उत्तराखंड के द्वारा शुरू की गई है, ठीक है। अगला प्रश्न कि 2021 में दोस्तों आपको बताइए कि कुंभ मेले का आयोजन होना है कहाँ पे? हरिद्वार में, इंपोर्टेंट है। वैसे कुंभ मेले का आयोजन प्रत्येक 12 वर्ष के बाद होता है, लेकिन अभी दोस्तों हमारा 2021 में ही कुंभ मेले का आयोजन हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि ग्रहों की चाल के चलते ग्यारह वर्ष में इसका आयोजन अभी वर्तमान में किया जा रहा है, ठीक है। इससे पहले कब हुआ था कुंभ का आयोजन? याद रखना आपको 2010 में कुंभ का आयोजन हुआ था हरिद्वार में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कुंभ के आयोजन की थीम क्या है दोस्तों? ग्रीन क्लीन कुंभ इसकी थीम है, मैंने आपको बता ही दिया था। और कुंभ मेला कितने दिन का लगेगा? अड़तालीस दिन का दोस्तों एक कुंभ मेला लगने वाला है, जिसमें चार शाही स्नान होने वाले हैं। पहला स्नान ग्यारह मार्च को शिवरात्रि के दिन होगा, दूसरा स्नान बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को सोमवती अमावस्या के दिन होगा, तीसरा स्नान चौदह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को मेष संक्रांति के दिन होगा और चौथा स्नान सत्ताईस अप्रैल 2011 को चैत्र माह की पूर्णिमा को होगा। और कुल 48 दिन दोस्तों हमारा कुंभ मेले की अवधि रहने वाली, जिसमें चार शाही स्नान होंगे। पहला शिवरात्रि को, दूसरा सोमवती अमावस्या को, तीसरा होगा मेष संक्रांति और वैशाखी को, और चौथा हो जाएगा दोस्तों क्या, चैत्र माह की पूर्णिमा को। यह है कुंभ मेले के बारे में कुछ चीजें जो कि आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा ऑपरेशन टनल का संबंध किससे, मैंने आपको बता दिया था, जो अभी आपदा आई है चमोली में या तपोवन क्षेत्र में या तपोवन ऋषिगंगा जो आपदा आई हुई है, उसमें कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑपरेशन टनल चलाया गया था, टनल में डूबे हुए लोगों को बचाने हेतु। अगला प्रश्न है कि किसाऊ बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है दोस्तों? तो किसाऊ बांध परियोजना टोंस नदी पर निर्मित है, कहाँ पे? देहरादून में। अभी दोस्तों इस परियोजना का काफी बहिष्कार किया जा रहा है, क्योंकि आपको बताइए कि ग्लेशियर टूटने के कारण दो हमारे जो पावर प्रोजेक्ट थे या जल विद्युत परियोजनाएं थी उनको भी नुकसान पहुंचा हुआ है। इस कारण इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है कि किसाऊ बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है दोस्तों? तो ये देहरादून में स्थित है, टोंस नदी पर यह निर्मित है। किसाऊ बांध परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा कब दिया गया था? तो 2008 में दोस्तों इस किसाऊ बांध परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया गया था। और यह जो परियोजना है उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की मिश्रित जल विद्युत परियोजना है किसाऊ बांध परियोजना, टोंस नदी पर निर्मित है, कहाँ पे? देहरादून जनपद के अंतर्गत। याद रखना है दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। अगला प्रश्न, बागेश्वर से जौलजीबी तक लगभग चार नदी घाटियों को जोड़ने वाली एक सौ उनसठ किलोमीटर परियोजना कौन सी है? तो यह है दोस्तों क्या? भारत माता भारतमाला सड़क परियोजना। काफी महत्वपूर्ण परियोजना है दोस्तों क्या? भारतमाला सड़क परियोजना, जो कि बागेश्वर से जॉन जौलजीबी तक, बागेश्वर से लेकर के पिथौरागढ़ जनपद में स्थित जौलजीबी तक चार नदी घाटियों को जोड़ने वाली परियोजना है और एक प्रमुख सड़क परियोजना है। इसमें दोस्तों सरयू नदी घाटी, गौरीगंगा नदी घाटी, कालीगंगा नदी घाटी और रामगंगा नदी घाटी, इन चारों घाटियों को जोड़ने का कार्य भारत माला सड़क परियोजना कर रही है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है आपसे कि, कि चार नदी घाटियों को जोड़ने वाली जल सड़क परियोजना कौन सी है? तो है भारतमाला सड़क परियोजना। क्या बन जाएगा? सरयू नदी घाटी, गौरी नदी घाटी, कालीगंगा घाटी या रामगंगा नदी घाटी को सड़क परियोजना के माध्यम से जोड़ने वाली सड़क परियोजना कौन सी है? वो हो जाएगी भारतमाला सड़क परियोजना। बहुत इंपॉर्टेंट ये दोस्तों है भारतमाला सड़क परियोजना, बागेश्वर से जौलजीबी तक। अगला प्रश्न, पिथौरागढ़ से संबंधित शिल्पी वर्मा का संबंध किस खेल से है? तो शिल्पी वर्मा जी को दोस्तों अभी महिला क्रिकेट वनडे टीम में भी चुना गया। ये एक बैट सॉरी विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और इनका संबंध है कहाँ से? क्रिकेट से। शिल्पी वर्मा का संबंध कहाँ से? क्रिकेट से है और उत्तराखंड में ही पिथौरागढ़ से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, पूर्णागिरी, ये हो जाएगा दोस्तों क्या? पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस का संबंध किससे है दोस्तों? तो पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस का संबंध है रेलगाड़ी से, जो कि अभी टनकपुर से दिल्ली तक एक रेलगाड़ी चलाई गई है जिसका नाम दिया गया क्या? पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस। याद रखना है आपको कब चली थी? फरवरी 2021 में पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस को चलाया गया। तो प्रश्न आपसे बन सकता है कि टनकपुर से दिल्ली चलने वाली रेलगाड़ी को क्या नाम दिया गया है? तो पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस इसको नाम दिया गया है। काफी महत्वपूर्ण है ये पॉइंट भी, ठीक है। और यह जो पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस चलाई गई है इसका मुख्य श्रेय आप ये कहेंगे कि अनिल बलूनी जी को जाता है, क्योंकि उन्होंने इसके लिए काफी प्रयास भी किए थे। तो फरवरी माह में दोस्तों उत्तराखंड के हमारे लगभग लगभग जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स थे वो हमने बात कर ली है। बाकी कुछ ज्यादा चीजें दोस्तों यहाँ पे थी नहीं, उतने अच्छे करंट अफेयर्स भी नहीं थे, लेकिन मैंने कोशिश करी है कि आप लोगों को एक संकलन दे दूं ताकि आपको किसी और सोर्स पर जाने की जरूरत ना पड़े, वहां से आपको पढ़ने की जरूरत ना पड़े और आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो आपकी यहीं से सॉर्ट आउट हो जाए। आप बात कर लेते हैं फरवरी के कुछ महत्वपूर्ण दिवसों के बारे में। इसी के साथ साथ दोस्तों एक और पॉइंट मैं यहाँ पे आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग उत्तराखंड और हिंदी को विस्तृत रूप से पढ़ना चाहते हैं, उत्तराखंड के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और आपके पास में उतना अच्छा स्टडी मटेरियल नहीं है कि आप उतनी चीज़ें पढ़ पाएँ, तो आप हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से भी जुड़ सकते हैं। जो नंबर आपको ऊपर स्क्रीन पर लिखे हुए हैं इन पर आप व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और कोर्स की जानकारी भी ले सकते हैं। वरना हमारे चैनल पर दोस्तों उत्तराखंड की और भी कई सारी वीडियोज बनी हुई है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उन वीडियोज को भी जरूर देख लीजिएगा, वहां से भी आपको जरूर एग्जाम हॉल में हेल्प मिलेगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं फरवरी माह के करंट अफेयर्स के बारे में।
विश्व आर्द्र भूमि दिवस या वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है दोस्तों? तो दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस या वेटलैंड डे मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है। विश्व रेडियो दिवस तेरह फरवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला दिवस भी तेरह फरवरी को मनाया जाता है। वैलेंटाइन डे आप सभी लोगों को पता होगा चौदह फरवरी को मनाया जाता है। विश्व सामाजिक न्याय दिवस बीस फरवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस चौबीस फरवरी को मनाया जाता है और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। ये हमारे कुछ प्रमुख दिवस हैं। इसमें से दोस्तों तीन से चार दिवस तो हमारे बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला क्या, वेटलैंड डे, विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। Cancer day, world cancer day चार फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड रेडियो डे तेरह फरवरी को मनाया जाता है। सामाजिक न्याय दिवस बीस फरवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस mother tongue day, international mother tongue day इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। इतने दिवस भी आपको फरवरी माह से याद रखने हैं। तो दोस्तों फरवरी माह की वीडियो हमारी हो गई है कंप्लीट, और वीडियो को अगर पसंद आती है आपको तो वीडियो को दोस्तों आप लाइक जरूर करें और कमेंट्स भी ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि हम लोगों का भी थोड़ा सा मोटिवेशन बढ़ सके। और वीडियो को दोस्तों शेयर जरूर करें, जितने अच्छे व्यूज आएंगे, जितने ज़्यादा लोगों तक आप ये वीडियो पहुंचा सकते हैं उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचाने का दोस्तों प्रयास करें। हमारी जो एक मुहिम चली हुई है कि हम पढ़ाना चाह रहे हैं लोगों को, जो लोग हमसे जुड़ना चाह रहे हैं, चीज़ों को पढ़ना चाह रहे हैं, एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्राप्त करना चाह रहे हैं, तो वो निश्चित ही हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और निश्चित ही उनको हमारे चैनल से जुड़ के कुछ ना कुछ लाभ जरूर होगा। काफ़ी सारी चीज़ें वो दोस्तों नहीं सीखेंगे हमारे साथ में। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching this video, see you next time. और जितने भी लोग हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं वह ऊपर दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आने वाले समय में पटवारी भर्ती के लिए, पुलिस भर्ती के लिए और बंदी रक्षक भर्ती जो ये पद आने वाले हैं, इसमें भी उत्तराखंड जीके और हिंदी का विशेष योगदान रहने वाला है दोस्तों, तो इसके लिए भी आप जुड़ सकते हैं। और इसी के साथ साथ एक बैच हमारा दोस्तों एक मार्च से शुरू होने वाला है, तो अगर आप इस बैच में भी जुड़ना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं, आपको ऐड कर दिया जाएगा। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। धन्यवाद।